पूरा जग आपकी शरण में है जय हनुमान प्रेव और मर्डर केस पूरी लाइफ के लिए अंदर जाएगा केस तो मैं क्लोज कर दूँगा लेकिन उसका परिवार ए बगवान त्वाई बजाओ बाजू की बस्ती वाले पोस्ट मैं ने सब देखा है तो इस्टेशन जाकर आता हूं मा बेटा तू तो घर की तकलीफों को जानता ही है तो इन सब लफडों में पढ़ना ज़रूरी है क्या पंदरा साल की बच्ची थी हो मा उसे नियाय मिलना चाहिए पापा जल्दी आना मैं आपके बिना खाना नहीं खाऊंगा प्लीज खीके बिता लक्षमी मैं जा रहा हूं अपना ध्यान रखना उसका हम्मू कैसे बंद करोगे खर्शब बंद करोगे लाई। प्वाप याल याल्दी आना व्पाप याल्दी आना वट बिता लाई। मैं आपके बिना खाना नहीं खाऊंगा एई शिवू चला कर सोजाओ मैंने कहा था नमा पापा के आने तक मैं नहीं सोऊंगा कुरुक्षेत्र में अधर्म का अंत हुआ था उसी प्रकार जब-जब इस धर्ती पर धर्म के उपर अधर्म की जीत होगी स्वयम हनुमान जी उस अधर्म का अंत करेंगे पापा ये मुझसे ज़्यादा अपने पिता के साथ रहकर बड़ा हुआ है लेकिन अब इसके पिता की मौत हो चुकी है वो अब कभी वापस नहीं आएंगे ये बात इसे कैसे समझाओ डॉक्टर पिताजी एक दिन नहीं लोटे हैं तो बिचारे की ये हालत हो गई है अगर शिवा को अपने पिताजी की मित्यों के बार में पता चल गया तो नजाने क्या होगा मैं आपको यही सलाह दूँगी कि फिलहाल आप इसे कुछ मत बताईए अरे खाओ ना अराम से बैठकर मेरे पैसों को खाओ मा की तकलिफें बढ़ती जा रही थी एक तरफ पती को खो देने का दो दूसरी तरफ बेटे को समालने की जिम्मेदारी और अब लेंदारों के जमेले एक हफ़ते बाद फिर आऊंगा मैडम अगर तब तक भी मेरे पैस है एक यवार में जहर का अगर मर जाए हर समस्या का हल आत्म हत्या नहीं होता है इस महसूम के बारे में सोच तुम्हें इसके लिए जिन्दा रहना होगा सिर्फ एक ही रास्ता बचा है तेरी माह होने के नाते तुझे समझा रही हूँ अपने बारे में नहीं तो कम से कम अपनी बेटी के लिए तो दोबारा शादी कर सकता है अगर तुम उनसे शादी करोगी तो तुम्हारे बेटे को भी सहारा मिल जाएगा उसे बिना कुछ बताए कुछ सालों के लिए हॉस्टिल भेज देंगे उसके भविश्य के बारे में सोचो लक्षमी, शादी के लिए हां बोल दो मैंने इस शादी के लिए हां अपने खुद के लिए नहीं बलकि शिवा के भविश्य के लिए की थी उसे हॉस्टल भेजने का फैसला सही नहीं लग रहा उन्होंने भी तुमसे शादी इसलिए की ताकि उसकी ननी सी बिटिया को मा का प्यार मिल सके उस बच्ची को भी तुम्हारी जरुरत है भगवान ने उन्हें हमारी साहता के लिए भेचा है पहले तुम घर में सैटल हो जाओ उस बच्ची को अपनी ही बेटी के समान समझना लक्ष्मी शिवा का ख्याल रखने के लिए मैं हूँ ना आपका सन किसी से भी बात नहीं करता है हर समय अकेले बैठा रहता है उसका क्लास उस तरफ है आप जाकर मिल लो मा पापा आएंगे ना आज हलो शिवा बार-बार अपने पिता से बात करने की जिद कर रहा है दो से पापा कितने दिन हो गए आप से बात किये हुए मुझे आप किदहर हो पापा शिवा को मेरी आद आ रही है मा बेटा ध्यान से सुनो मेरा ट्रांसफर दूसरे शहर में हो गया है तुम अच्छे से पढ़ाई करो तुम्हारी पढ़ाई पूरी होते ही मैं तुमसे मिलने आऊँगा प्रामेस प्रामेस वो श्वा हमेशा तु क्या इसके पास बैठा रहता है चलना बाध सब क्रिकेट खेल रहे हैं ज़्यारे मेरी सुन उस्छा पाट मेरे साथ मेले मे चलेगा मेले में जाना है मैं नहीं आऊंगा अरे सुन तो सही मेले में जूले जूलेंगे और पता है साथ में चौकले आइसक्रीम बॉलून सब कुछ मिलेगा हमारे शिवा को मुझे ये सब नहीं चाहिए अरे चलना मेरे बत्तों बोलाना नहीं चाहिए अरे इतनी सी उमर में इतना गुस्सा ऐसा नह करते हैं बेटा अंकल बाबा मुझसे गुस्सा है क्या मैंने क्या किया कब तक सच्छी पाती रहेंगे बता देते हैं ना नहीं लक्ष्मी पहले उसे मुझे पसंद करने दो सही वक्त देखकर उसे सब बता दूगा मैं एक तरफ अपने पिता के इंतजार में बेटा दिन र अंता भी चीन ली अब बस भगवानी दोनों मापुत्र को वापस एक कर सकते हैं कर दो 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 अर्च्छ नीवायु पुद्ट्रा जै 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 आ जलेया अर्च नीवायु पुद्रा शीवादबता छॉजट शीवाद कि दादी कि दादी कि दादी कि मेरा बच्चा मेरा समया चुप रहा हो दादी आपको कुछ नहीं होगा दादी शिवो मत्से एक वादा करेंगा बेटा दादी जरूर करूंगा तू मुझसे वादा कर उस बाबा की कसम खा मैं बाबा की कसम खाता हूं दादी आप एक बार बोलो तुझे तू दस सालों से अपने बाबा का इंतजार कर रहा है दिन रात उनकी याद में तड़पता रहता है लेकिन वो कभी नहीं आएंगे उस रात को ही एक एकसिडेंट में तेरे पिता की मौत हो गई थी कि वादा करके तू मा का ख्याल हमेशा रखेगा हलो आप कहा हो बाबा काम के सिलसिले में शहर आया हो बेटा आप कौन है मैं तुम्हारा बाबा अब तुम्हारे बाबा और मैं एक ही आफिस में काम करते हैं बेटा अपने बेटे की आप में धूल जोग कर किसी और के साथ चादी कर ली इसकी माने अरे वह छोड़ो वहां भी बेचारी सुखी है क्या नहीं बस बेटे को पढ़ाने के लिए वहां नोकरानी जैसे काम करके देती है बेचारी अरे इसकी दादी की बर्सी पर भी उसके नए घरवालों ने नहीं आने दिया उसे लगता है बेचारी के घरवाले बहुत कट्रूर हैं देखो कितना बड़ा हो गया है फिर भी अपनी मा को संभाल नहीं सकता ना नहीं नहीं का कि यहीं कितना हुआ कि यहां कितना हुआ कि यहां कैसे है बेटा होस्टल में सब कुछ ठीक तो है ना तूने दूसरी शादी की ना मा मैं तुछ से क्या पूछ रहे हूं और तू क्या बात कर रहा है सबसे सरूरी बात कर रहा हूं मैं तुने दूसरी शादी की ना मा शीवू आओ अंदर चलकर बात करते हैं तुछ से बात नहीं कर रहा हूं मैं अपनी मा से बात कर रहा हूं बताओ आपने दूसरी शादी की तो अब क्या अपने घर चलते है मां तुझे इस घर में रहने की कोई जरौत नहीं है दादी को डादी को क्या हुआ क्या हुआ उनको, कैसे हुआ, मुझे क्यों नहीं बताया नहीं बताने की बात तू मत कर, बस तू चल मेरे साथ हमें किसी की जिरुद नहीं है, मैं हूना देरे लिए होस्टेल की पढ़ाई खत्म क्या हो गई तू तो, अपने आपको मर्द समझने लग गया मेरे बेटी ने सही वक्त पर मदद नहीं की होती तो, तुम दोनों किस परस्तिती में होते ए बुरिया, मेरे और मेरी मा के बेच में नहीं बोलने का शिवु, अगर तुने मा जी से इस तरह से बात की, तो मैं भूल चौँगी कि तु मेरा बेटा है तो अब मैं तेरा बेटा ही नहीं रहा हूँ मा इन सब ने मिलकर तुझे मेरे खिलाफ भाड़काया है लेकि तु समझ नहीं पा रही है मा इस आदमी को पत्नी नहीं चाहिए थी सिर्व अभी बेटी बादने के लिए नोखरा नहीं चाहिए थी अपने माबाप के विना अकेला बड़ा बड़ा हूँ बगवान के लिए में जाने दीजिए शीव मेरी बात समया हाथ नहीं लगा रेका बच्पन से तुम पर भरोसा करता ना इतनी बड़ी बात तुमने छुपा के रखी मुझ से अरे यादे तुमने तो कहा था कि मेरे ब किया है बेटा मेरे लिए नहीं किया सब अपने लिए किया मेरे इतनी फिक्र होती तो मुझे पहले दिरी सच मोल देते तेरे बाबा कभी नहीं आएंगे अपसे मैं ही तेरा बाबा हूँ लेकिन तुमने ऐसा क्यों नहीं कहा क्योंकि तुमने कभी दिल से माना ही नहीं कि मै तुम्हारा बेटा और यही असलियत है नहीं ऐसे नहीं है शीबू चल माहां बस बहुत हुआ चल पहले इनसे माफी माफी गलती किसकी है जो सर उठा के बात कर रहा है उसकी या जो सर जुका के शर्मिंद की महसूस कर रहा है उसकी देख माह दादी को तेरा जिंदगी भर ध् यहीं वी मी घुटाँ है व्षुर्व जहीं तोरता हूं मैं जैंदो जन्म चल वाँड़्व शीबू संट मद मरता है नेये गलताम्दीयन है शीबू पसन्र पलिपा कदंदा स्acyốn मैंदनי इसाल करते आचिण है हेपर मुझें कर अचिण मुझे समने ठुक रादिया कोई बात नहीं सब के सब ठोके बास है यह प्यार रिष्टे नाते सब अक्वास है सब कुछ एक ठोंग है लिकिन मैं हार नहीं मानूंगा पथर की तरह बन जाओंगा सब को मेरी आगे ठुकाओंगा शान से जीओंगा मैं यही तुनिया की सच्च कोई तुम्हारा अपना नहीं है कोई अपना नहीं है बहुत सारा पैसा कमाऊंगा और एक दिन उस आदमी के चंगुल से अपनी मा को छुड़ा कर अपने साथ लियाओंगा अपने साथ इसे क्यों मार रहे हो हाँ यह तेरे दोस्का मैं बाप हूँ इसे मारने के लिए क्या तेरी पर्मिशन ने नहीं पुड़ेगी यह तेरा बेटा तेरे घर में होगा मैं जिसको भी अपना मान कर उसके कंदे पर अपने पर्मिशन ने पर्मिशन ने तो इसे मारने के लिए तुझसे मैं पर्मिशन लूँगा बेटे को काम पर भेजूंगा ऐसा बोलकर मुझसे उधार लिगे गया और यहां ड्रामा कर रहे हैं यह जोड़ तेरी तो तेरा हाथ छोड़ में शाले अब जाकर एक वार गया तो और तेरा मेंटर क्लोस करता हूं तु जाना नहीं कर दो मैंने लेट फॉर्स साइट के बारे में सुना था लेकिन फ्रेंट से पर फॉर्स साइट पहली बार देख रहा हूं तुम्हें मुझ में ऐसा चाहिए अब तेरे में तो कुछ भी देखने लाइक नहीं है तो फिर लेकिन तुरे बाप को देखकर मुझे बहुत गुस्सा आगया वह तो फूल बेवड़ा है उससे छोड़ आब अगर मैं घर पर गया तो बाप मारेगा अगर बाहर रहा तो वह सेट मुझे मारेगा तो आप मुझे तेरे साथ ही रहना पड़ेगा तुम्हें पता नहीं मेरे बाबा कौन है और तुझे नहीं पता कि इसके बाबा कौन है पहुत बड़ा कुंड़ा है तो आके बंद कर ले वह प्राब्लम नहीं है कब से पिछवाड़े पर ही मार रहे ना ज्यादा डैमेज हो गया तो घर जाकर मुझे यह मलम लगाना पड़ेगा जिरा अंदा जा लगा कि जिस आदमी की सकल ऐसी हो उसका पिछवा मुझे प्रॉब्लम है नमस्ते सर आप बोलिये क्या कंप्लेन है आप लोगों की सर मैं शिवा का पिता हूं एलो तुम मेरे कोई पिता विता नहीं हो यह मेरा पुलिस टेशन ह यहां पर सिर्फ मेरी हुकूमत चलती समझे ना सर कोई भी एरा गेरा मुझे यहां पर बेटा बोल रहा है तो खुस्सा तो आएगा ना मुझे देखिए बेरे पिता जी तस साल पहले गुसर चुके मैं इस आदमी को नहीं जानता सर प्लीज आईए आईए सर एई जाकर वहां बैठो आप लोग भी बैठिये बैठे लक्ष्मी कहिए सिर्फ आपक के कहने पर मैं इसे छोड़ रहा हूं किसे थैंगो सर चलो लक्ष्मी है इधर आओ देखो तुम्हारे माबाप कितने शरीफ और संसकारी है कोई ढंका काम वाम ढूंडो और इनका नाम रशन करो हां सर वह ही करने वाला हूं लेकिन कैसे करूंगा देखते जाहिए अपने के पर शर्मिंता होने की बचाय तो इनका और अपमान कर रहा है जो बेशरम आदमी अपने स्वार्थ के लिए दूसरी शादी करता है वो आदमी तो अपमान के ही लायक है नक्ष्मी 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 क्या मेरा गुस्सा मुझ पही निकालना मेरी माँ पर हाथ उड़ा कर क्या अपनी मातान की दिखा रहा है और कितना दूर करेगी मुझे अगर तूर करना यह तो इस आदमी को दूर कर मां उझे नहीं तू समझ क्यों ने रही है मां आज तो मैं सामने तैसले कुछ नहीं कर पाया यह लेकिन करको मेरी कहर हाजरी में तुझे मार वार के निचाट भी ले सकता है यह अवी तो एक पल इसके साथ मेरा यह मेरे पती हैं जिन्दगी भर नेरा ख्याल रख क्या है कुछ नहीं बोलेगा तूर कोग से जन्निम लेना पेटा हुए तेरी रक्षा करना दिकार है मे अगर मुझे पता होता कि तुबड़ा होकर ऐसा बनेगा तूसी रात हम दोनों को जहर देके मार डालती है मुझे जहर दे दे मां लेकिन मेरे साथ चल हमारे घर में दे दे मुझे जहर बच्पन से लेकर आज तक रोज पर रहा हूं एक इबार में मारते मुझे चला मां दिल से नहीं आ रहा कि मैं तेरे साथ चलूं लक्षमी दादी को बचन दिया था ना मुझे खुश देखना चाहता है तो इन्हें अपने बाबा के रूपे स्विकार करना होगा तुझे ऐसा कभी नहीं हो सकता सुनिए उठें यहां से चलते हैं इसे अगर अपने माबब च जाओ आज तक अगेला रहा हूं आगे भी रह लूँगा पहले मुझे मेरा बाबा चील लिया और आज मेरी पाँ चील ली चलेगा सब चीलो चीलो सब कुछ करना है कि आंसरो खो डेक जो डाखिए। जए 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 आज जए जिल वह सुनोग गार लुट्रोगने साधु इस भूजगा को अभी पंकरो प्रतिवर्ष लोग कल्यान के लिए हम ये यग्य करते हैं बेटा ये बस्ती अब तुम लोगों की नहीं है जेबी भाई इसे खरीद कर प्राइवेट अस्पितल बना रहे हैं तुम सबी इस जगे को अभी कभी खाली करो अपना बोर्या बिस्तर बांड कर सब निकलते बनाओ क्यों जाएं हम यहां से हां हम ये यग्या अदूरा छोड़कर नहीं जाएंगे और ना ही ये बस्ती कभी खाली करेंगे तुम मुझे खुस्ता दिला रहे हो एक पुजारी को ललकारने का परिणाम कितना बुरा हो सकता है आज तुम्हें स्वैम भगवान दिखाएंगे आ हुर अँš झूर लगशता परी मिचं धिला तुम्हें स्वैम ग sóण ध। हुर ह पुँअ रभर प след कदाएंगे और ने Sean आपकी तारीफ यहां क्या करने आये हो जड़ा देखो तो हमसे बड़ा गुंडा तो ये आदमी लग रहा है जिन्दगी में कभी भी दोबारा पूजा रुखाने के कोशिश मत करना अपने एरिया में कभूतर भी अपन से पूच के हलका होता है अपने काम में ठांगड़ा आया ना तो टंगडी तोड़ना लूगा चार लोगों को मार कर खुद को हीरो समझ रहा है मैं हूँ हीरो साथ में किंग और नंबर वन भी हूँ लेकिन हीरो विलन की डिसकेशन करने अपन यहां नहीं आया है ठोक ले तुम सब को ठोक ने आया है मैं जल अपने भाड़े के टटू लेकर यहां से 10 सेकेंड के अंदर कल्टी मार ले नहीं तो एक को पटक पटक के आपन बिना डिटरजन के कर दो कर दोक रखरा है! कर दोसे के तारा है! कर दोपरांगई भु elephants अँड़ाAY! हुआ हए उर झां हुआ है तृहा झां हुआ हुआ है एपने है से अभावा है एपार अवाव है एपना बंदध करिया जद ए बंद कर अउल एपर एपक एपग एपपने नहाँ नहाँ ।ए पार लाव लुग एप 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 एव कर दो कर दो कर दो कर दो कि बद्वान का लाख लाख शुक्र है जो उसे बेढ़ा अरे कहां गया वो किसे ने देखा क्या आखों में अंगारों वाला मतों जैसी मुझों वाला देखो देखो भाई आया हवा आने दे हर्चा रस्ता छोड़ रे जो तक राया वो ही हारा भाई ने ऐसा पंच मारा उठना पाया वो बेचारा हवा आने दे हर्चा रस्ता छोड़ रे सर्जुका आया आया भाई आया भाई आया सर्जुका आया आया भाई आया रस्ता दे आया आया भाई आया भाई आया सर जुका आया आया भाई आया हचरे मुझे को मारने का तो तो खाब में ही सोचना सामने जो आया तो तो मारा जाएगा शेर जैसी चाल चलू सर उठा के मैं दो रहूं थाट मेरी देख तेरी क्यों जली है रे अपनी ही शर्कों पे जीओ जो जी जाहे वो ही करूं किसी से भी मैं न डरू भकत तेरा नूं माने जी का मैं सर्जुगा आया आया भाई आया भाई आया सर्जुगा आया आया भाई आया भाई आया रास्तरे आया आया भाई आया सर्जुगा आया आया भाई आया हट्चरे जिसको जो करना है कर लें CM की बेटी का हॉस्पिटल तो यही बनेगा लैंड के मालिक से मेरे मीटिंग फिक्स करवाओ अच्छा है कहिए नमस्ते ठाकुर जी मेरा नाम जेवी है बिल्डर हूं एक प्रस्ताव लेकर आया हूं बाजो वाली कॉलोनी में मैं मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनवाना चाहता हूं आपकी बुश्टैनी प्रॉपर्टी है मुझे कागजात मिल सकते हैं क्या आप स्वाइम यहां तक आही गए हैं तो आपकी प्रतिष्ठा का ख्याल रखते हुए मैं आपको यह कागजात दिखा रहा हूं यह लेजिए डूप्लिकेट कागजात के दम पर लोग कितनी सारी जगें हड़ाप रहें और आप ओरिजिनल कागजात होने के बावजूद एक प्राइम लोकेशन को बरबाद कर रहें और वहां के लोगों का क्या होगा जगें आपकी है तो उनको भगाने की जिम्मेदारी मेरी एक उसमें आपका भी शेर होगा है सिर्फ पैसा काम आता है कि कागज मुझे साउप दीजिए मैं एडवांस देने को तयार है पैसे मौके ना बार बार नहीं आते है तो सोच लीजिए ठाकुर साब जीनी के लिए पैसों की जरुवत हर एक मनुष्य को होती है लेकिन हम पैसों के लिए अपना इमान बेचने वालों में से नहीं है नेक दिल इंसान होना बहुत अच्छी बात होती है लेकिन ये नेक दिली कहीं आपको महंगी ना पड़ जाए आप मुझे धमकी दे रहे हैं बलराम तुरंट सभी धर आओ अरे मैं तो आपके फाइदे की बात कर रहा हूँ एक बार ठंडे दिमाग से सोच लीजिए आप जा सकते हैं ओ जी ये सब क्या नहीं नहीं कुछ नहीं हुआ है अरे तुम लोग यहां क्यूं खड़े हो जाओ अपना काम करो जाओ जाओ कुछ नहीं हुआ है जो करना है चलती करो जो फ्रते दो हुआ है करो तो हुआ है ये तो है चलती कर दो हो, इसरी अच्छाइब वाराम डीजिए कि अजय करते हैं जर बाँ कि अजय करें ख Dec पटागे नहीं पोड़ोगी क्या जाओ प्लोस गेम ओवर सब्सक्राइए अपने को बिस करें तो डिलेवरी बॉय को पेमेंट प्लोस देने का और काम पेले लगने का अभी कुछ दिन पहले ही तो तुमने बड़े हैं पोल के सबसे इतना बड़ा केक ओडर करवाया था ना यह इस तरह हर मैंने का लाइड बिल वॉटर बिल भरते हो असी तरह हर मैंने अपनका बड़े का बिल भी बारने का गगो अलेफ फान है माई बर्थडे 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 तुस्ते माता फोड़ी कोई पागली करेंगा पागल बिल दिखांग मैं दम कर दिया इसने यार मुझे एक दरूरी काम है मैं जाकर आता हूं आज अपन का हैपी वाला बड़े है ना तो मैं पटा के फोड़ते जाता हूं तू एक एक करके निकालते जा कोई इजती नहीं है मेरी प्राँ विसे यार मेरी के गाल शी इताली इंड आज वह यह विए का लारा है घ्या कि दूह ज़ा जया काम प्राइ अच्छी और की आजा वह रखलो अग्याश्वर्वा है उ प्ते सब्स्तीन नहीं नहीं घी जाया तो भाला तो बिलकुल नहीं किया आपगे आपगे नही हलो मिस्टर यह सिस्टर वह ब्रदर सम लेडी गलोग कम तो टॉक्यों यह वह मुच पलूशन दिस ब्रीधिंग दिस ब्रॉंकाइटिस और यह वह अफेक्ट इनिमल्स है इस वोल्ट ओनली फॉर हुमन्स अमा अमा जब डर लगता है तो मुसे टाटर हिंदी निकलती है लेकिन ग्यान पेलते समाई इंग्लीज मात्रभाशा त्याक कर अंग्रेजी में ख्यान चाड़ने वाले इस दुनिया के सबसे बड़े मूर्क होते हैं बुले तो पपलो एले अलाम अंडर्स्टेंड येस टेल मी वाट इस जो प्रोब्लम हाओ केना हेल्प यू पटा के फोड़ने से प्रकृती का बिनाख्योंता है समझे समझ नहीं आता है कितना अनिका रगे मेरे पटा के एलो तुमारे मेक अप से लेकर तुमारे परफ्यूम तक जो तुम लोग अलाग डिजाइन के नाइनाए बैक्स लेकर और कपले पहन कर दिन रात घूमते हो पता है उसमें इस्तमाल किये गए उत्पादों से प्रकृति को कितना नुक्सान होता है काच के घरों में रहने वाले दूसरों पर पत्थर नहीं फेकते नेक्स ना हजार वाला फोड़ने वाला ह लेडिज लोग की आपन बहुत रिस्पेक करता है लेकिन तुम तो देखो मैं तो नॉर्मल दिन में भी फूल पाटी करता हूं तो अपने बढ़ने वाला दिन चुपचा बैटा रहूंगा चलो रहे अभी तुम लोगा बहुत हो गया अब इससे पहले आपन का मूट है यहां शिवा कौन है नीचे बुलाओ उसे ए शिवा क्या सर इस एरिया का बच्चा बच्चा जानता है कि शिवा कौन है और उसे जाने भी नहीं आप इस एरिया में एंटर हो गए इस नोट फैर सर अगर मिस्टर शिवा कोन है पूछते तो फिर सुनाई देता अब बोल क्या खाम है अब उनसे शिवा आपने शिवा है बता क्या हुआ तुमने इस एरिया के लोगों को परिशान करके रखा हुआ है इसलिए मैडम ने तुम्हारे खिलाफ कंप्लेन किया है ओ हो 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 जैसे ब्रमान की रक्षा शिवा करते है वैसे ये लाव कंप्लेंट कि पर ये सब क्या चल रहा है पेटी पता जी टेंशन मत लिजे कुछ नहीं को आप जाब तैंशन ये गॉत कॉना आई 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 अज़ा अरे उस दिन अपन ने आप सब को बचाया और आज आपकी बेटी मेरे खिलाफ कंपलेंड कर रही है वही से आजकल शहर में कुंडा कर दी काफी बढ़ती जा रही है ना पिर भी मैडम कंपलेंड कर रही है वह भी आपन केज खिला आजकल वैसे खिटनापिंग के भी काफी केज बढ़ गए और साथ साथ मोटर के भी उन्हें धमकाने की कोशिश कर रहा है क्या तू अपन इससे बात कर रहा है तुझसे नहीं जाला बोन लेगा नहीं चुप रहने मैं आप से विनती करता हूं इस मैटर को इधरी खतम कीजिए मेरी बेटी का दिमाग खराब हो चुका है इसलिए पागलों जैसे हरकते करती रहती है पता है तुम अपने घर से बाहर पढ़ाई लिखाई करने निकलती हो रहा चलते लोगों से जगडने के लिए नहीं सर मु कर सकते हैं मेरे हिसाब से तो नहीं कर सकते हैं इस बार बज गया सोचकर ज्यादा फुदकमात अगली बार जब किसी स्ट्रॉंग केस में भसेगा ना तब मार मार के खाल उधेड़ दूंगा तेरी बाई दिन दाड़े पप्लिक के सामने मेरा ऐसा जूनुस्ति का गयो और गले में यहार भी पहना भी है मुझे पाप करो यार मुझे छोड़ दो मैने इस कौन सी गलती उस लड़की ने कंप्लेंट क्या कर दी तुने तो गूगल मैप की तरह तेरे साब को भाई के सामने ल प्लीव जामने तुम एक शब्द भी नहीं बोलोगी सुनो बेटा माफी चाहता हूँ मेरी बेटी होस्टल में पली बढ़े है ना तुम्हारे बारे में कुछ पता नहीं से नहीं पता था तो एक दिन होस्टल से छुट्टी करवाके बताना चाहिए था मुझे सा पंगा ल तो अब तुम ही बताओ बेटा अब क्या चाहते हो तुम यह हुई ना सही बात अपनी बेटी से बोलिये कि सब के सामने पहर पकड़ के माफी मांगे तो माफ कर दूंगा जाए तो मांगने पड़ेगी समझा यह माफी मांगो इससे माफी मांग ले बेटी और बात खतम कर माफी मांगो और मैं कभी नहीं आप तो एक्शन लेना ही पड़ेगा तू चलिक कंप्लेंड इस लडगी ने अप उनका रेप्यूटेशन डामेज किया इसके उपर केस करना पड़ेगा अले जल्दी करो बेटी म ना चलो मांगो पिताजी मैं माफी नहीं को के चलो प्यार से आपन से माफी मांग लो यह बूलना कि लास्ट वार्निंग है अपन लेडी लोक के मामले से दूर रहता है इस पूरे एरिया का किंग है मैं अगर मैं पीछे पड़ गया ना तो तुम्हारा पूरा खांदान मिलकर भी आप उनसे पीछा नहीं छोड़ा सकता समझ में आया नहीं जाओ सब लोग खाना खालो और खाना वेस्ट मत करना जी आप लोग जा सकते हो ठीक है गुरुजी गुरुजी दिन प्रते दिन आश्रम में बच्छों की संख्या बढ़ती ही जा रही है लेकिन देने वाले कम होते जा रहे हैं तेखिए भगवान उनको तकलीफ देते जो सेहने की शक्ति रखते हैं भगवान हमेशा रास्ता दिखाएंगे भाई शुप चाप कल्टी भरले भाई ट्रक की चापी चाहिए गड़ है और महीने दस अनाज की बोरियां पोच जानी चाहिए सम्या लेकिन उसका पैसा कहां से अब तक अब तक अब जिन्दा इस आश्रम का कोई बच्चा भूका ने सोएगा सारा खर्चा में उठाएगा आचली बल्, निकोला डाटी फालो आचली निकोला, शुप नाचली फालो प्लूट वोड़ धाकड है बासे धाकड है रुकना यहां रे जल जल निकल ले निकल ले सारे सर जुकाए यहां मेरे डर से और मिलने को मुझे से सारे तर से मुझे को तो कहते हैं राजा यहां का तो कर ले मुझे से शादी और रानी बने जा ना पूछो ना मुझे से मेरा क्वालिफिकेशन मैं ठोकता हूँ गुंड को बिना उनकी पर्मिशन मेरी लाइफ में होगी तेरी स्पेशल पोजीशन लिग दे हस्बेंड में मेरा नमोन एप्लिकेशन निकल ले रुकना यहां तू निकल ले निकल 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 ले मैं ओडर कीसी से लू ना पूछो कीसी से मैं जो चाहू कर लू मुठ्थी में धाकड है बौसे धाकड है रुकना यहां रे जल्द जल्द निकल ले निकल ले मेरा प्रिज मंगा तो गल्ली में खड़ी आइस क्रीम की गाड़ी उठा कर लिया इससे अच्छा मेरा बेवडा बाप था दिन में एक बार मारता था यह तो पूरा दिन मारता है यह तो पूरा दिन मारता है अरे तुम फिर आ गई वो देखेगा तो मुझे मार डालेगा अज रक्षा बंदन है चलो अपना हाथ दो नहीं रह अगर तुम से राखी बनवाई ना तो वह आकर मेरा हाथ काट देगा तुम जाओ तुम पूरे जोकर हो यार है जोकर बोली तुम फेर यहां आ गई चलो निकले यहां से भाई आज रक्षा बंदन है तो उसने तुमें बेजा है ना देख मुझे राखी बान कर बेवकूफ नहीं बना सकते मां को तो मंगल सुत्र पहिना कर बना दिया हर साल का नाठा के बाप बेटी का अरे भीकारी को भी एक बार मना कर दो ना तो वह बार बार वापस नहीं आता लेकिन तुम लोगों में जरा सी भी मान मर्यादा नहीं है क्या होगी भी कैसे आखिर का रुसी की चले आते हैं यह लो चलो निकले यहांसर हें अध्या ज़ों हर साल आती हो और आशु बहा कर वापस चली जाती हो वह कभी भी नहीं अपनाने वाला जिट छटा उसे बूल जाओ प्लीज यह से चली जाओ और यहां कभी वापस मताना चलो जा ना एक सील ते ये मुझे मेरे यह घर से निकालने के धंके देर आथा कितनी बार वहां जाने से मना किया है तुझे पर तु सुनती कहाँ है हर साल वहां जाती है और डाट खाकर वापस आती है वह तो आधा पागल है लेकिन तेरा दिमाग तो ठीक है न यह तुम कैसी बाते कर रही हो लक्षमी जिस लड़क चल कॉलेज के लिए देर हो रही है तुझ जल्दी निकाल चलो बेटा अनमान जी जिस तरह आप सदा श्री राम जी का साथ देते रहें उसी तरह मेरे बेटे पर अपने आश्रिवात का हाथ बनाए रखना यह बंटा है अपनने सोचा कि आज बारिश होगी इसलिए 500 पीछे बिठाई यह तो तो दस बार ब्रेक मार भाई लेकिन मेरे साथ ब्रेक क्यों मारता है अरे वाँ पर तो देख बंटा है यह तो वही टीचर है ना अन्दे बच्चों का पैसा चुरा रही है वो और उस दिन हमारे खिलाफ कंप्लेन की थी और आथ खुद देख कितनी सबक सिखाना पड़ेगा है कि इस से कोई बात नहीं है कि लो बेटा है कि गड़ लाग इन बच्चों को पैसे देकरन की मदद करने के लिए आपका शुक्रिया इससे सिर्फ इनकी एक दिन की भूक मिटेगी लिकिन इन बच्चों की जीवन में अगर आप लोग रोशनी भर करना होगा कि जिस तरह आपने दुनिया देखिए आपके बढ़ने के बाद ये बच्चे भी देख पाएंगे हैं कि बंटा है अपन से बहुत बड़ी भूल हो गई है कि बिना किसी स्वार्थ के दूसरों की फिक्र करने वाले बहुत कम लोग हैं इस दुनिया में इंग्लिस पेपर के दस रुपए देता है लेकिन हिंदी पेपर के सिर्फ पाँच रुपए हां डर्टी फैलो है यह तो वाई मसकली टीचर है ना आजकल हर जगा दिख जाती है यार इससे देखकर वो हॉस्टिल की टीचर याद आ जाती है जो हर वक्त मुझ पर चिलाती पुछ पाँच रहती थी वो जब आती तो पता है क्या वोलते था अपन गुड मार्निंग टीचर है कि यह कूल कर दिन रात रास्ते पर लोगों की लास लेती रहती हो वैसे आज कर सब ज़क्या है इस नने और यूर बिसनेस तुमसे बात करो फिर भी तुम चिलाती हो कॉलेज के सामने बार खोल रहे हैं न क्या I am our khol रहे हैं हमें नहीं बुलाओगी क्या opening अब फर्विरोध करेंगे किस चीज का विरोध करने का बार बार से क्या प्राब्लम है हम जैसों को बार में पीने से ही तो पूरी दुनिया से लड़ने की ताखत आती है और मैं उन्हीं बार वालों से लड़के बार बंद करवाऊंगा दो इसन दोकर आ बार मोग कर्या तो अनॉट है यू गो graph कि उता से लड़ने ने है या Eh थिर भॉनी का जाका जाओ actra टेरा भॉन्याम कि है नुट करण जांता है जाका जान जाओ जानरा इंत्त चाह्याियर उन्साफ जाओ जाओ शाओ Sound करण दिलोगाओ क्या तकलीफ है तुम्हें कानून के मताबिक कॉलेट स्कूल या मंदर के आसपास बार उपन करना अलाउड नहीं है अगर हम कानून तोड़ सकते हैं तो सोचो हड्या कितनी जल्दी तोड़ेंगे स्टूडेंट पर हाथ उठाने का अंजाम जानते हों तुम स्टूडेंट तो क्या उसकी टीचर पर भी हाथ उठाऊंगा हमारे देश में लड़कियों को लक्षमी का रूप माना जाता है और तू एक लड़की पर हाथ उठाकर अपनी प्रधानगी के प्रदार्शन कर्था यू मैठम हाथ? रिटो अघ्जाई प्यूपित अग्याँ प्यूच्छ अज़ जब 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 जबrios क्यों, भाए क्यों? मिर अधों सा दूना याते हो हा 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 अपाम हा अपाम हा रे सझो disruption हाु Unch हाह भर प्रॉण हा र्ण प्रॉण मुझे कोई नहीं चुका सब्सक्राइब कि अरे लोग के लड़की पाला दुगाएगा हाँ फिरनेश बॉस पुर्च वाँद्स पुर्च भर्च पाल्च व्लॉच व्लॉच जेबी का बेटाओं मैं ए डारलिंग एक बाप के चाहे कितने भी बच्चे हो लेकिन उन बच्चों का हमेशा सिर्फ और सिर्फ एक ही बाप होता है उसी दरा इस शहर में भले ही कितने भी महले क्यों ना हो लेकिन इस महले का बाप मैं हूँ और मैं ही रहूँगा तो क्या तेरी पर्मिशन लेकर यहां काम करना होगा पर्मिशन के लिए हमारे बीच में पार्टनर्शिप होना ज़रूरी है पार्टनर्शिप? तुझे पार्टनर्शिप देके मेरा क्या फाइदा होगा? अगर मैं तेरे काम कानी होता तो तू मुझसे मिलना यहां नहीं आता सुन बंटाए तू मेरे एरिया में बार खोल या डिस्को खोल मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता है बस अपनको हर अफते माल पानी पहुच जाना चाहिए बागी सब मैं समाल लूगा समझा शाबाश आज तक जितना भी लोगों के साथ धंदा किया अपनी शर्तों पर गया लेकर आज पहली बार किसी की मांगे कुबूल कर रहा हूं तुझे जितना माल चाहिए मिल जाएगा तो आज से ये बात तैह हुई शेवा कि तू अब से मेरे लिए काम करेगा बेटा आज से तेरे साथ काम करूंगा मगर तेरे लिए नहीं है अब बस्ती खाली करवाने के लिए मैं उस ऑफिसर से मिलने जा रहा हूं लेकिन बस्ती वालों की सहमेति के बेना शायद हमें परमिशन ना मिले तब ही तो उस ऑफिसर के बेटे को मैंने अपना दोस्त बनाएं फिक्रे मत करो आप यह सब मुझ पर छोड़ो ड़ाइड हूं चीर चीर लड़की का हाथ मांगने आये हम लोग बैट से एंट्रे ने फ्रंट से एंट्रे मारेंगे हां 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 हेलो पीपल्स माइशि से सराइवल पहली बार इस घर का दामाद आया है कोई वेलकम नहीं करेंगा क्या कौन है नमस्ता अंकल जी अरे यहां क्या करने आया है पैचाना क्या ए चल रहे पहलचू तेरा सचले मैं क्यों कर ला इधर कैसे आना हुआ बेटा फिर से कुछ लपड़ा हुआ क्या मेरी ब बुझा नहीं तो यहां क्यों आप जुप रही है पिता जी बोलाना जाओ यहां से या मेडम मुझे भूल गई क्या आप याद दिला हुआ क्या वह लफड़ा हुआ था पटाके फोड़े थे पुलिस भूलाई थी आखिर हो क्या रहा है रहा है पापा मम्मी के सामने हिचक ठीक है अगर पिता जी सहमत हो तो यह सब क्या है यह आसकिंग क्वेश्चन प्लीज आंसर है इसका होने वाला पती हुआ हम दोनों कमिट हो चुके हैं तो तू बीच में वॉमिट करने काय को आया बचपन में जब हम दोनों बहुत छोटे थे तो हमारे परिवारों ने हमार सब्सक्राइब करेंगे लेकिन आया लेकिन आप तो हाथ जोड रही है ठीक है इधर और देर रुगा तो आपकी फैमिली पर मेरा रोंग इंपिरेशन पड़ेगा मुझे लगा था जले भी फापड़ा तो खिलाएंगे लेकिन अस्पताल बनाने के लिए सारी फॉर्माल्टी पूरी हो चुकी है लेकिन ओफीसर ने प्रोजेक्ट का अप्रूवल देने से इंकार कर दिया है चलो देखते हैं सर वो जब सारे डॉक्यमेंट्स ठीक हैं तो साइन करने में इतना टाइम क्यों लग रहा है सर आपके डॉक्यमेंट्स तो ठीक हैं लेकिन बस्ती वालों के सहमती के बिना मैं इन डॉक्यमेंट्स पर साइन नहीं कर पाऊंगा बस्ती वालों की वैज़े से मैं अपना प्रोजेक्ट बंद कर दूँ आप साइन कीजिए बस्ती वालों को मैं देख लूँगा सर आपको उनका अप्रूवल ले नहीं पड़ेगा, ये तो सरकारी काम है सर, इसमें बिना फिर बदल के कानून के मताबिक ही चलना पड़ेगा अर पांच साल में सरकार आती है और चली चाती है, आप सरकारी नौकर है, अगर आप खुश रहना चाते हैं, तो मुझ जैसे बिल्डरों को खुश रखना सीखिए, छोटा सा साइन मारना है, मार देजिए माफ कीजेगा सर, लेकिन एक अधिकारी का साइन पांच साल में बदलने वाली सरकार से कहीं ज्यादा मात तो पूर्ण होता है, वो इस लिए क्योंकि सरकारें बदलती रहती हैं, लेकिन उस साइन का मात तो कभी नहीं बदलता, सर आज दरसल मुझे बहुत काम है, इचासत बोल दोस्त, क्या करने का मेर को, तुमारे एरिया में डाड़े का स्पताल बना रहे हैं, अपरूवल के लिए वो ऑफिसर साइन ने कर रहा है, अपन के एरिया में काम रुकवाने का दम और किसमें, लोट एंसन माई साइन करवाउंगा, तुम बस बोले दोस्त, कान है या आपके पैसे दूंगा, मुझे थोड़ी पहलत दीजिए, सर सर, क्या हो गया, सर, वे, इसने अस्पताल का बिल भरने के लिए मुझे पैसे लिए, इसको बोल लोटाए, तू देगा क्या, सर, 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 थोड़ा टाइम दीजिए ना, सर, ठीक है, रमेश, तुम इधर आओ, पानी पी लीजिए, देखिए आपके पास पैसे नहीं है न, मुझे आदे घंटे का टाइम दीजिए, पहले हमें बोड़ी का लिवर और किटनी बेचना पड़ेगा, फिर उन पैसों से बिल क्लियर कर देखिए, तो पहले बिल भर ना, फिर बोड़ी देखिए, आपके पैसे बोला, अप, कौन हो तुम, रिष्टदार हो गैंके, तो कि इंसान की मदद करने के लिए, रिष्टा होना ज़रूरी नहीं है, इंसानियत होन एह, एमर्जनसी के वाक्त इंसान सबसे नस्दीक आस्पदाल देखता है, समझा, जेब में कितनों पैसा पड़ा है, वो नहीं किंता, है, मैं देखता हूं, बोड़ी ले जाने से कौन रोकता है, लेके चलो, बस बस, साइड बेरोंगे, बस याई रोंगे, बस याई आइडा है रोंगे, बार निगालिये, तुम कहां लें करण रहे हो, अमाझा खराब हो गया के तेरा, एसा क्यों कर रहे हो, एक मिनट रुको, मेरे बात, तुम सब लोग कान खूल कर सुनों, अंतिम संस्कार, मेरे कुछ टॉंजन कंडिसंज है, इस लड़की के महानपिता जी के पास इलाज के लिए पैसा नहीं था तो उसने इलाज के लिए करजा लिया जो अब तक उन्होंने चुकाया नहीं है तो पहला लोन किलियर करो फिर इसको लेगे जाओ अगर हॉस्पिटल वाले बौड़ी अपने पास रखते हैं तुम आप पैसा कैसे वसूल करता है कि अरे क्या कर रहा हो मेरी बात नो चोड़ा है हाथ हटा अपना आया बड़ा है शिवा क्या कर रहा है तू मेरी बात नो सुन बेटा कि अपना काम कर रहा हूं बीच में टांगने डाने का सब की तरह शांद घड़े और तमाशा देख बेकार में हीरो बनने की कोशिच मत करना अब क्या कर रहा है बेटा वर क्यूंने समझ रहा है बात को समझ बेटा इसी का रुलाने से बाप लगता यह बात मुझे बोलने से पाप के पैसे हैं जब बहर बैसा पैसा पैसे दो झेल यह जो अब बता हुए मैं टाइम ने अपने पास जल्दी बताओ कौन देगा इसका पैसा मैं दूंगा पैसा इनका कर्ज मैं चुकाओंगा जाबाच मिस्टर दान्वीर एक साइटमेंट में कमिटमेंट तो कर दी लेकिन बता भी है उसका कर्जा कीतने का है चाहे जितना भी हो मैं भरूंगा इसकी गै चाहिए एक साइन करना होगा पुलीस सब कुछ खत्म होने के बाद एंट्री मारने का क्या फाइदा चाल आपस में समझाता कर लिए हम लोग ने रिवर्स गयर डाल कर निकाली दर से थाने ले जाओंगा चाल तेरी खातिरदारी करो क्या हो गया धानेदार जी लुकता वापस अपना इंट्रोडक्शन दे ना पड़ेगा के आरे जूनियर समझाएं निस गो तूने अपना इंट्रोडक्शन तो दे दिया, लेकिन मेरा इंट्रोडक्शन अभी बाकी है, अब सही टाइम आया है, तेरे खिलाफ कंप्लेंड तरच हुई है, कंप्लेंड की है, वो भी मेरे खिलाफ, मेरे बाहर आने पर भाग कर अंदर जाने वाले लोगों ने मुझा यं ने की है, जन्म दिया, तूने चलना सिखाया, तू ही तो है प्यारी मा, मेरे जखुमों में दर्द तुझे हो, मैं ही तेरी दुनिया, मैं इसके खिलाब का वाही दूँगी, आप चुप्रेया हो गया, मेरी वज़ा से जो, आसुगिरे तेरे ने बागर हो या, मेरी नजरो से मैं गिरा, करू ना किसा घर को क्यों दर्द ये दिया मैंने, पाप ये मुझे से हो गया जन्नी दिया, तुने चल्ना सिखाया, तु ही तो है प्यारी मा, मेरे जखुमों में दर्द तुझे हो, मैं ही तेरी दुनिया मेरी वज़ा से जो, आसुगिरे तेरे नेनों से, मेरी नजरों से मैं गिरा करुना के सागर को क्यों दर्द ये दिया मैंने, पाप ये मुझे से हो गया तु ही तो प्यारी मा लक्षमी इंसानियत के नाते सोचू तो मैंने उसके साथ बिल्कुल सही किया लेकिन अगर एक मा के नाते सोचू तो मुझे अपने किया पर पच्टावा हो रहा है पता नहीं पुली स्टेशन में उसके साथ वो क्या कर रहे होंगे मैं इसके खिलाब कवाही दूँगी लक्षमी तो पागल हो यह रच्टी आप चुप रहे हैं बड़ा पॉल्वा था मेरे खिलाब कंपेंट रहेगा वो हमारे सामने पला बड़ा है उसे इस तरह मुसीबत में देखकर आप सबको दुख नहीं होता क्या उसे छुडाने में मेरी मदद कीजी जब माबाप नहीं उसे ठुकरा दिया तो हम उसकी मदद क्यूं करें अरे अगर हमारे बच्चे ऐसी कोई गलती करते तो क्या हम यूही चुप बैठते क्या भले ही वो हमारा बेटा नहीं है लेकिन इस इलाखे का तो बेटा है ना किसी भी तरह उसे छुड़वा लीजिए आप भी चलिए मेरे साथ नहीं गुरुजी अगर उसने मुझे वहां देखा तो वह वहां से निकलेगा ही नहीं आप किसी भी तरह उसे छुड़वा लीजिए अब बाहर निकल मुझे जेल में सड़ने के लिए भेज़ दिया और यहां चैन की नीन सो रहा है तुँ हाँ लक्ष्मी वो भले ही हमसे दूर होता जा रहा है पर हम अपनी जिम्मेदारियों से दूर नहीं हो सकते लक्ष्मी बोलो ना मुझे सट डरेक्ट टक्राने का जिगरा नहीं है तो मेरी बेचारी मां को इस्तमाल करके मुझे जेल भेजवाया अब बस देखता जा इसे इसी इसी इलाके के लोगों के सामने तुझे एक दिन जलील करूंगा और पूरी शान के साथ मां को लेके जाओंगा तु बस देख अपन को तो लगा अपने जाने के बाद तुम लोग पूरी बस्ती में भावाल मचा के रख दोगे पर तुम लोग की तो पाड़ी चल रहे हैं डर पो क्यों तोने आंख्यों बन की हुई है अरे बापु मैंने डर के मारे आंखे बन नहीं किया तो फिर आपको उल्टा टां मुझसे इतना प्यार तो मेरी घरवाली भी ना करें सबी लड़कों को रात में सोते समय अपनी गर्फ्रेंड के सपने आते हैं लेकिन हम दोनों के सपनों में सिर्फ तू आता है अब नमरी तो बिटा दस नमरी मैं बाटली खाली करके आ रहा हूं तुम लोग मुझे बाटली में उतार रहे हो तुम जैसे सौच्छा पलूस चैप्टर को जेब में रखता हूं अब अगर एक और जूटी तारिफ कीना तो अफते बार के लिए ऐसा ही लटका के होने वाले दामाद को जेल हो गई लेकिन इन लोगों तो कोई टेंशन ही नहीं है यार मेरी फिक्र करने के बजाए यह लोग दूम दाम से फंक्शन कर रहे हैं कास्ट्यूम चैज लोकाइशन शीफ सर्जीकली स्ट्राइप आज के इस कवी संभेलन में आप सबका स्वागत है अब इसकी तो यह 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 सब क्या हो रहा है किसी के फंक्शन में बिना बुलाए घुसे चले आ रहे हो अब यह बिंशिलके के मैंगो तेरे को मालूम है मेरी खुद की माने दो दिन के लिए जेल बेज दिया था दो दिन पुलिस के डेंडे काने के बाद भी तेरे फंक्शन में खड़ा हूं स्टैमिना की तारीफ करने के बजा है मुझे भाशन दे रहा है तू अच्छा यह बता यह कौन्जा और्गेस्ट्रा है डांस वांस का प्रोग्राम है क्या है अब मोराख यह कोई और मेडम मैं एक दिन जेल के चला गया इतनी कम्सोर हो गई हट्यों के धाचा लग रही हो आप इतना चुप क्यूं है आज मम्मी ने डाटा क्या आपको पापा ने डाटा क्या डरती है आप इन सब रिस्तेदारों से कभी ने डरने का इनका तो कामी होता है बिना मतलब बक्व करना कुछ तो बोलो ना यार आज मैंने फुल रिचाज करवाया आज मैंने टाक टाइम इत यू अच्छा चलो इन सब लोगों को चोड़ो हम कहीं बाहर चलते चलों कोई बचा आलो इन लोगों से बंटाय देखाना मुझे कितना प्यार करती है मैंडम तुच्छा तंगा ए बंटाय देखना ऊपर से कभी कभी लगता है कि पापा मेरे को टाटा बाय बाय कर रहे है मुझे टाटा करें कि अच्छा लगा मेरे स्टेप्स मेरा डाज मेरे सिंगिंग अच्छा इंश्य क्या समझते हो तुम हां इंसान हो या हैवान एसे पागलों की तरह पेश आओगे तो कौन से रड़की प्यार करेगी तुमसे प्यार का मतलब भी जानते हैं तुम वह चुड़ों आईने में शकल देखिए यह बचसूरत दाड़ी यह लंबे बाल दिखकर तुमसे प्यार नहीं नफरत हो चुकी है पता है मैं नफरत के ही रायक हूँ प्यार बयार करना इसे चीन कर ले लेता हूं लेकिन मैडाम अपनों का प्यार ऐसी चीज है ना जो चीन कर हासिल नहीं किया जा सकता है पेशे की तुम्हें मेरे दाड़ी और मेरे लंबे बालों को देखकर खिनाती होगी लेकिन मैंने कभी एक पल के लिए भी तुम्हारे बारे में कुछ बुरा नहीं सोचा हम जैसे लड़कों की पिराबलम क्या है पता है पड़े लिखे लड़कों की तरह बैग्राउंड एसी परिलिखी लड़कियों को कितना भी प्यार कर लें लेकिन आप लोग कभी भी हमारी इज़त नहीं करोगी नहीं हमें कभी मौका दोगी और मैडम जाने से पहले एक बात सुन लो समझी आपके बाबुजी ना सबसे टॉप लड़के साब की शादी करवना चाहेंगे ल कि यहार आज अपने अरी अलग अलग सा कई को लग रहे है जल्दी जाने आज पहली बार हम जल्दी उठे ना इसलिए तुझे सबकुत नया नया लग रहा है तो टेंशन मतले है यह दो चाहे दे देख बंटा है अपनी मेडव आरे लिए कुछ यादा हो रहा है तुम्हारा कल रात को पीने के बाद मेरे हाट के जजबात को निकाल के तुम्हारे सामने रख दिया और तुम बिना कुछ बोले पतली गली से निकल रही हो हां मैंने नहीं कहा आपने इमोशन बाहर निकालने को तो मैं क्यों रियाक्ट करूं चलो निकलो यहां से वरना मैं पुलिस स्टेशन ले जाओंगे अगर तुम्हारे जैसे लड़की को मैं भाव देने लग गई न तो यहां लड़कों की लंबी लाइन लग चाएगी समझ गया लेकिन आपको कैसे पटाने का यह समझ मैं नहीं आ रहा है तो उसका टीउशन तो देती जाओ ना देखो ड्राइडे दारु कहां मिलती है यह पता है ना तुम लगों को तो इसकी बारे में भी सोचो मुझे कैसे पटाना है सोचो कोशिश करो यह तो अपने कोई कंफ्यूज के चली गई वह यार वह लड़की टीचर है और तू तो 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 तौचर है तो इस तरह उस लड़की को पटा नहीं सकता तुझे बद को तो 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 आइडिया कोई देना की आइडियाव अंकल करने की आदत नहीं है डायरेक्ट मैटर पर आता हूं मैं आपकी बेटी से प्यार करता हूं जल्च चल्डि इससे शाधी करना चाहता हूं मैं तुमसे हाथ जोर के बिंती करता हूं हमें अकेला छोड़ दो बस बहुत हुआ हम यहां से कहीं दूर चले जाएंगे लेकिन अपनी बेटी की शादी तुम जैसे गुंडे मवाली से कभी नहीं करवाएंगे अंकल जी क्यार से कह रहा हूं मैं आकर अपना अश्रवात दे दीजिए मैं तुम्हारे पढ़ता हूं आपको उसके पैर पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है यह अब ही जिता है ओ भाई चल लेके जाओ इसे यहां से अंकल बेटी को अच्छे लड़के को दूँगा शरीफ लड़के को दूँगा बोलके क्या धिल्ले को दे रहे हो आप है बुबंद कर अपना मेरा भाई एंजिनिरिंग साइंस कॉमर्स एंब्ये सब पढ़ाई कर चुका है और तू ज वो जानी हो तो फिर हो जाए मुशाबला लेकिन मुस्किल मुस्किल सभाल पूछ कर तूम मेरे दोस्त को फच को ठीक है थीदुरे दोस्त को तुसाइड पूच और मेरे भाई को मैं पूचोँ आए ठीक है पूछ और मेरे भाई को मैं पूछूंगा ठीक है तो आज हो रही इस कुछ का नाम है कौन बनेगा टीचर का पती तलिया तलिया बस बस पहले का नाम है मिस्टर शिवु और दूसरे कॉंटेस्टन का नाम तेरा नाम क्या तुझे पता नहीं क्या जो पूछा जाए उसका जवाब दे प्रताप प्रताप अब मेरे भाई को पहला सवाल पूछने जा रहा हूं ब्रह्म सुत्र किस व्यक्ति ने लिखा है वेद्व्यास जी ने विल्कुल सहीं बोला मिस्टर शीवो बताइए सूरत देवता कौन सी दिशा से निकलते हैं अपने सुभावटने से पहले सूरत निकल जाता है और इतने मुश्किल सवाल क्यों पूछ रहा है कुछ इजी पूछने का रहा हरा हरा इसा जवाब पता नहीं सब्सक्राइब कि मैं जीत गया मैं जीत क्या चीटिंग बें तुमने की काड़ के दिखाओ अपने चीटिंग इज नहीं है चोटे कूल तुझे कोई हरा सके यह संभव ही नहीं है सन 1922 के बारे मैं मुझसे पूछ रहा है तुमझा यहां हराने के लिए क्या वो देख उससे कैसे सवाल पूछ रहा है क्लू लू दे आखरी सवाल पूछने जा रहा हूं मिस्टर शीवो मेरे हाथ में कितनी उंगलियां है तुम भी मुश्किल सवाल पूछ रहा है तुमेरा पंटा है कि इसका उनके साथ हन्याई नहीं होने दूंगा यह कॉम्पिटिशन है दोनों को पूछा जाएगा उनसे मुश्किल सवा सवाल पूछ रहा है देखा आपने ऐसे हाथ दिखाकर क्लू देखर इसमें कितनी उंगलियां पूछ रहा है तो कोई भी बता देखा मैं तुम्हें भी हाथ दिखाकर सवाल पूछने जा रहा हूं मिस्टर प्रताप को आखरी सवाल पूछने जा रहा हूं मिस्टर कैसे क्घतlear 감사 पूछा सवाल कुछता तुछे पता Hij सकता है एक कोई कैसे पूंशै प्रोब करें है सब तब मेरे साथ चीटिंग और यह पूछा इंसे मैं तो तुम्हारा हाथ मांगने के लिए था लेकिन इन्हों ने कौन बनेगा टीजर का बाती गेम चुरू कर दिया और इसमें अपन जीदी गया मालम और अभी हारने मान रहा है अपने देखो मुझे किस से शादी करनी है यह मैं अच्छी तरह जानती हूं तुम निकलो यहां से देखो इतने दिनों से मैं तुम्हारी बाते सुनता आया हूं इसलिए अप सिर्फ मैं बोलूंगा तुम सुनोगी समझी आज फाइनल आखरी बार बूच रहा हूं तुम से अगर त से देज गाइज यूज लेस फेलो एज कम लास्टेन क्विज हजारो बच्चों का भविश्य मेरे हातों मैं पिता जी इसलिए अपने भविश्य की चिंता मुझे आपसे कई जादा है वो बुरा लड़का नहीं है बस थोड़ा सा भटका हुआ है मैं असे समझाने की कोशि कर रहे हूं चिंता मत कीजिए मैं असे सम्हाल लूंगे पताजी रामकृष्ण भाई रामकृष्ण भाई नमस्काल यहां कोई बिल्डर के लोग आये थे हमें यह एरिया तुरंट खाली करने को कहा है कुछ होस्पिडल की बात कर रहे थे आपने कहा था हमारी सहमेत्री की बिना कुछ नहीं बनेगा लेकिन उनके मुताविक तो आप नहीं कागस पर साइन किये हैं लेकिन मैंने तो साइन करने से मना कर दिया था किस बिल्डर के लोग है वह कुमाल करते हो यह जगा तो सरकार नहीं कैसे हो सकती है अरे हमें भी तो यह जगा सरकार नहीं दी है पर siign करने से फिर मेरा scientific document पता नहीं उनके पास कहा अ हमारे पास बसे की रास्ता है हमें court में केस फायल करना होगा मैं खुद आई सब्सक्राइल कर दिये है ठीके ठीके मैं उन्हें भेजता हूं एक्सक्यूज में हम एंटी करॉप्शन ब्यूरो से आए हैं आप लोगों से रिश्वत मांग रहे हैं ऐसी आपके खिलाफ कंप्लेंट आई है आपके अगेंस्ट अरेस्ट वारेंट निकला है क्या मैंने रिश्वत ली है येस येस अब बहुत बड़ा फ्रॉड है आज हमने इसे रंगे हाथ हो पकड़ा है अरेस्ट ने कुछ भी नहीं किया है हम सब उगलवाएंगे चल दो तुम तो करते हम लोगों को कुछ नहीं होगा पर तुमने पुरे बस्ती को बेख जा रहा है जिंदकी बर हमारे साथ रा और हमसे दोकेवाजी की तुमें तुझे घरीब आद्मी की बद्दुआ लगेगी भगवान कभी तेरा भला नहीं करेगा पापी मैं तुझे शराब देता हूँ तू कभी चैन की नीन नहीं सौएगा कभी नहीं सौएगा जबाश क्यारे मेरी मा के कंधे पर बंदूक रखकर मेरे को निशाना बना रहा था ना हां देखा ना आखिर भगवान ने तुझे सबक सिखाए दिया अफिसर जल्दी से आत्मी को ले जाए और गवाई चाहिए होगी तो बता देना मैं अकेला नहीं महुलने के सारे लोग जाएंगे साइकाना चलो जिसे अरव जिंदगी में आज पहली बात चैन की निस होगा चलो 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 जो तो आप तोरी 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 चली आए थी मुझे मुझे रिश्वल के जुराए करतार के लिए अपने हीरे जैसे बैटे का तुन्हें बलिदान दे दिया मा मेरे दिल के दर्वासे सदा के लिए खुले रहेंगे मा कि अब जल्दी से डॉल बैंड सब लेकर आओ रहे अपन को डांस करने का मूड़ हो रहे है रुखना बैंड मैडम बस आज तु मेरे को आई लव यू बोल दो तो सीधा आस्मान में पहुंच जाओंगा तुम में इंसानियत नम की चीज नहीं है क्या लोगों को हमेशा परिशांग करते रहते हो लेकिन फिर भी मैं सोच्छी थी तुम्हारा दिल साफ हो वो भी ग जगा यहां इंसानों के साथ नहीं है जंगल में जानवरों के साथ क्या बुली मेरा बाप अरे काई का बाप कौन सा बाप तेर से प्यार करता हो इसलिए खामोश हूं अगर तीरी जगा कोई और होता ना तो अभी होस्पिटल में बैट के आखरी सासे गिन रहा होता तुम् निकलना यह पिटा बाजा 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 देख बाक्यानेच खुशू हूँ इन्हें क्यों मार रहे हैं छोड़ो मुझे लुक जाएगे खुद को क्या समझता है बे तु एक मामूली ऑफिसर है और कुछ नहीं सूट बूट पैंड कर तेरे से तमीज से क्या बात कर ली तुझे लगा मैं कोई मामूली आदमी हूँ जो तेरे नियम होके आगे जुग जाओंगा बिजनेसमैन के भेज में एक सडक चाप गुंडा हूँ मैं सिर्फ दिखावे के लिए ये सूट बूट पैंड कर घुमता हूँ अगर मैं चाहता ना तो तेरी कुर्से पे किसी को भी बेटा देता और कपका अपना काम कर्वा चुका होता लेकिन तेरे मना करने पे तुझे सबक सिखाना जरूरी था और तेरा साइन पता है मैंने कैसे लिया तुमने ठीक सुना मैं नहीं उससे साइन करवाया बस इतना ही नहीं पूरी बस्ती खाली करवाने का कॉंट्रेक भी मैं नहीं लिया है अरे गद्दार जिस ठाली में खाता है उसी में छेट करता है शरनी आई जरा नीचे ले क्या बुला वे गद्दार ही की वह तो ऐसे बाद कर रहा है जैसे बच्पन से लेकर आज तक बस तुम लोग नहीं मेरे को पाला पोशा निखल में भू क्या देख रहा है निकाली दर से पहले इसकी दुकान खाली करो रहे अब उस सारे इलाके को तेरा बेटा खुद खाली करवाएगा देखेगा क्या अब इदर काई को खड़े हो जल्दी बस्ती खाली करो वो तो पुलिस लाकर खाली करवाने की बात कर रहा था लेकिन मैंना उससे रिक्वेस्ट किया कि जब और साइम भी तूने किया है इसके गवाई तुझे देनी होगी मैं तुझे दस मिनट का टाइम देता हूँ तो क्या फैसला किया सब लोगों ने अरे तुम लोगों को यह बस्ती अपने जान से ज्यादा प्यारी है क्या अच्छे से सोच लो भाई बंडाए इनने समझा यार मेरी फीलिंग्स इन लोग तक पोच नहीं रही है होई एंगा टाइम काप्टो क्या काम शुरू करो अगाँ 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 आफ टुरू जी आप बेलकुल फिक्र मत कीजिए यह सबसिर्फ इलोक के लिए हम दोनों का इंता सामाहिने कर दिया बेटा अब तक जो तुने किया वोई बहुत है अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है मैं और मेरे बच्चे अब कभी तेरे रास्ते में नहीं आएंगे अरे बेटा मेरे आश्रम में पला हूँ अललका इतना जहीला कैसे हो गया अपने माबाप और अपने ही महले के लोगों के किसी के दिल में अपन के लिए कोई जगा रही है कैसा धोका उन्होंने तो तुम्हारे लिए शादी की मेरे लिए किसी ने कुछ नहीं किया मेरी मा को पागल बना के शादी की उसने बहुत हुआ तुम्हारी बाने दूसरी शादी की किसी के बहकावे में आके नहीं लेकिन उन्हें समझने के वजाए तुम घर छोड़कर मेरे पास आ गए दुनिया में ऐसे कितने बच्चे हैं जिने माबाप ठुकरा देते हैं और वो सड़क की ठोक रखाते हैं लेकिन पता है मेरे आश्रम में तुम्हारा खर्चक किसने उठाया तुम्हारे उस पिता ने मैंने उन मजदूरी करके जो पैसे उन्होंने कमाए थे वो सारे तुम पर खर्च कर दिये तो भेर क्या सोचा तुने जिंदगी भर इमानदारी से काम करता आया हूँ मैं कभी अपने माथे पर भीमानी का दाग नहीं लगने दिया मैंने मेरी जान लेकिन मैं नहीं मानने वाला मुझ शिवा आई नहीं उस ऑफिसर की बेटी को लाने को काहा है तुमारी बेटी के साथ मैं क्या करूँगा वही सोच रही हो ना वैसे तुमारा बेटा ही उसे मेरे पास ला रहा है अपनी मा को पाने के लिए मैं किसी भी हाथ तक गर सकता हूँ कुछ भी कर सकता हूँ है चल रहे जितना तुम और तुम्हारे माता-पिता उससे प्यार करते हो वो उसके लायक नहीं है मुझे बहिया के बारे में तुमसे सला लेने की कोई जरूरत नहीं है वो बस हमसे नार बहिया को मैं अच्छे से जानती हूँ है क्यारे उसे चेतावनी दे दी ना ज्यादा शानी बन रही हो तुम चाहे कुछ भी कर लो लेकिन उसको माय अपने साथ लेकर ही जाऊंगा तुम्हारे सामने लेकर जाऊंगा बचपन से मुझे जिस खड़ी का इंतसार था वो आज जा चुकी है उस आदमी को जेल भेजवा दिया और उसकी बेटी को उनके पास ले जाकर छोड़ दूगा फिर मेरी मा का सहरा कौन होगा उसका सिर्फ ये बेटा इसलिए आज मेर को कोई रोक नहीं सकता अधिया तेरे को मालूम है मैं तुझे कब से डून लाओं अरे तु इतनी उदास क्यों है आज ओ और मुझे यहां देखकर हैरान होगी क्या हर साल तु बिना भूले मुझे राखी बानने तो आती रही इत साल तु अपने भाई को भूल गई क्या बहूल गई बहूल गई को धुल गई तु लगता है तेरे पास राख का लाए कोई बात ने मैं लाया हूं यह ले है है अरे सोच किया रही है पगली बान दे मैं इस दिन का कितने सालों से इंतजार कर रही थी मन भर गया मेरा बहुत खुशी हुई जब बहन भाई को राखी बांती है न तो भाई का भी फर्ज बनता है कि उसके बदले में पहन को एक अच्छा सा तोफ़ा दे लेकिन मेरे पास तो तुझे देने के लिए कुछ भी नहीं है कोई बात नहीं भाईया अरे ऐसे नहीं चलेगा पहली बार राके बांती है जिन्दगी भर नहीं भूलूँगा और तुम्हें भी ऐसा तोफ़ा दूँगा जो तुम जिन्दगी भर नहीं भूलूगी मेरे साथ मतलब अपने भाई के साथ चलूगी ना हाँ भया चलूँगी तो आओ चले क्या हो क्या पहना इन लोगों को देखकर ड़ लग रहा है क्या आपके होते हुए मैं क्यों डरूंगी भाईया आज आपकी इंगेजमेंट है और आप घर होने के बजाए यहां बैठे हो भाई तुम लोगों कोई खास दावत देने मैं यहां आया हूँ तुम तो बस मेरे लिए ही काम करते हो यार आई लव यू हेँ हेँ है यहाँ ए लेकर अपी है ह्याँ सुझ मतर crianही कर दो सक्थ शहाँ है लोज आट Symak मेरको लाइफ में बहुत लोग का इसाप चुकता करना है चल आज तज से ही शुरू करता हूं मैं आजा ए शिवा क्या कर रहा है भूल गया किसके अड़े पर खड़ा है तेरे अड़े पर अकेला आकर तुझे खुले में लल्खार रहा हूं मैं आजा अपनी पूरी फौज इकठी कर ले इतनी लाशे बिछाऊंगा कि किनते वे ठक जाएगा ये एक मर्द की जबान है तेरे तेवर थोड़े बदले हुए लग रहे है आज अबे सिर्फ तेवर ही नहीं जो लड़की वहाँ बैठी है ना उसने तो मुझे उपर से नीचे तक बदल डाला है पूरी दुनिया मेर को पापी कच्रा लोफार ठक समझती है कोई अपने पैरों की चपल भी बना कर पहिनना पसंद नहीं करेगा लेकिन आज वो मेरे पैरों में गिर कर पता है मुझसे क्या बोली मुझे आशिरवाद दीजिये भईया इन हाथों ने बहुत सारे पाप की है लेकिन आज तक हाथ कभी कापे नहीं लेकिन आज जब उसने मुझे राखी बांदी तो मेरे हाथ ही नहीं पूरा शरीर ही काप उठा बड़े भाई का आशिरवाद लेते समय जब उसके आसु मेरे चरनों पर गिरे तब मेरे अंदर सदियों से भरा हुआ अहंकार उनासुओं से धुल गया यार रिष्टे नातों में कितनी ताकत होती है उसक्त आइसास हुआ बुझे जिन्दगी में फर्स टाइम लोहे के इस हाथ से ज्यादा वजन इस राखी में होता है दस साल तक मैं अपने पिता के लॉटने का इंतजार कर रहा था लेकिन मेरा भरोसा तूड़ गया वैसा ही बचपन से मेरी बहन मेरे लॉटने का इंतार कर ये लेकिन उसका घृल नहीं तोड़ूँगा कैज तक उसे कभी भी मैंने अपनी बेहन नहीं माना लेकिन फिर भी मेरे बस एक बार बुलाने पर वो आ गए बिना एक भी सवाल पूछे बल्कि जब किसी बहन पर खत्रे का साया मन रहता है तब एक भाई उसकी रक्षा कैसे करता है आज उसका एक नमूना तुझे दिखाने के लिए मैं यहां आया हूँ तुझे याद दिला दूं कि मेरे सिर पर किसका हाथ है माई डाड जेबी दे किंग मेकर एक्स्ट्रा माल चाहिए तो बोल तो चार सूट के सौर दे दूगा लेकिन यह फिजूल का भाई बेन का ड्रामा बन कर और उससे मेरे हवाले कर दे काम करता पे तु मेरे लिए बाप का पैसा तेरी हैसियत बदल सकता है लेकिन तेरी आउकाद नहीं फाइटा एक एक का नामों निशान मिटाने आया हूं में तेरे बाप को जाकर भोल मेरे बारे में भगवान शिव जी के नंदी बेल जैसा शांस वभाव बिलकुल नहीं है आप उनका मादूरगा को जो अप नहीं बलबूत है पैस सबसे लड़ने की शक्ति रखता हो तेरे अड़े पे अकेला आया हूं मैं लेकिन पलक जबकते ही तुम सब की लाशों का ठेर लगा कर निकल जाऊंगा मैं बेटा तू तो सिर्फ ट्रेलर देखकर ही हिल गया है अगर पूरी फिल्म देखा दीना तो सोच तेरे साथ क्या होगा खड़े खड़े मूग या देख रहे हो मार मार के इसे और इसके घमन को चकना चूड़ कर दो प्रक्र-क्र-क्रषods वर जहो इस वडरश बएस वर जह व पर जह वर जह व पर जह कि अचल दी अम्बिलेंस लेकरा अचलो in कि अ अचलो कि अचलो झाल झाल मुझाल है कर दो हैesta तो क कर दो है कर दो है कि अवकार आपी तो पंट से अज सुन चाए दो कि अज toolkit. विन्हों प्रेश कि अव्दियू देवें। कि अज खने कि अज दो कि अज़ मंद दखाओ अज प्रेश कि अजिए अपार देश कि अज़े जाब कि अफ़ो उन लगा और पुछो काई वो अभी तक आया क्यों नहीं आता होगा बेटी बस वो वो आई रहा है रास्ते में ही है अज उसकी अंगेजमेंट है अपन ने सुचा क्यों ना छोड़े की इंगेजमेंट से पहले छोड़े को धोड़ी सी तमीज सिखा दी जाए वही कार्यक्रम चल रहा है अगर उसे कुछ हुआ ना वो तो तेरे हाथों में अरे जिससे तुने जेल में बंद करवाया है छोड़ उसे और आप उनके इलाके में अस्पताल बनवाने का ख्वाब भी छोड़ दे ठीक है छोड़ दिये लेकर उससे पहले तुझे मेरे बेटे को छोड़ना पड़ेगा मैं तो अपनी परचाई पर भी भरोसा नहीं करता तो तुझे से दखावाज आदमी पर कैसे करूँ चुप चाब वहाँ पर जा और मेरे सामने सब कर कॉल पर तेरा बेटा देख रहा है ना वैसे ही सब मुझे दिखना चाहिए ठीक है काड़ी स्टार्ट कर जा दी से पुलिस्टेशन ले चल्दी उन्हें छोड़ दो चल्दी अरे सर आप जाईए मैडम आपी जाईए तुमने देखा ना देखो देखो सब यहीं पर है देख रहे हो ना देखो देखो अच्छा से देख लो अरे सब लोग सुनो भाई यहां देखो मैं सारे कागलात फाड़ रहा हूं किसी को बस्ती खाली करने की जरूवत नहीं है अब उसे छोड़ दे अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ तो देख लेना तुम है मेड इन इंडिया पिस्तॉल हूं मैं सामने खड़े दुश्मन को सिर्फ ठोकता नहीं हूं उसे पू आपको वह राक्षस नहीं है बेटा वह किस दौर से गुजर रहा है मैं ही जानता हूं पूरे परिवार के होते हुए भी वह बच्छपन से अकेला बढ़ा है एक अनाथ की तरह जीता रहा है बस अपनी मां को लेकर थोड़ा जिद्धी है बेचारा लेकिन किसी के दिल दु पर लगा दी यकीन नी होता तु मेरा बेटा है वह बेचारी मेरा भाई आएगा मेरा भाई आएगा कहकर तरह इंतजार करती रही और तुने उसे यह तोफा दिया अपनों को तड़पाने वाले मनुष्य का तो सर्वनाश हो जाना चाहिए किनी हातों से तुझे पाला था इसलिए मैं लाचार हूँ वरना तुझे मार ही डालती मैं चल जा जा यहां से आज के बाद अपनी शकल मत दिखाना मुझे कहिए इसे यह से तफा हो जाए कितनी बार तुने मुझे जलील किया मुझे गालियां दी मेरा अपमान किया लेकिन फिर मैं सहता रहा पता है क्यों कि मैं तुझे अपना बेटा मान था था है लेकिन तूने तो मेरी बेटी तकको नहीं बख्षा और उसके साथ यह सब कुछ किया अगर वो तेरी जगी बहन होती तो तूसके साथ ऐसे ही करता है कि खड़ो के आजाए यहां से चाहां कि अधि जिन्दकी पर प्रेंसे काफी दूग पता नहीं कैसे जिन्दा रहते हैं और अपनी बहन को भी इसलिकों भूग उखने लाइक नहीं है कि अधि दित कुछ नहीं कह रही हैं कि आद कि पता है आपको उन्होंने क्या कहा मुझसे मुझे रिष्टों की एहमियत नहीं पता राक्षा सूम है मेरे पास दिल नहीं है बच्पन से आप मेरा ख्याल रखते आया है ना तो आप ही बताओ क्या मुझे रिष्टों की एहमियत नहीं पता मेरे पास दिल नहीं है क्या बच्पन से बस माँ वापिस चाहिए थी उसे जिन्दगी की हर खुशी देना चाहता था उस किल्प ऐसा कवाना होगा यहीं सोचकर बैठा था अपनी माँ को पाने के जुनून में सब कुछ भूल गया और ऐसा बन गया कि आपको पता है आज मेरी माने मुझसे क्या बोला कि तुझे इनी हाथों से पाला इसलिए मैं लाचारू वर्ना तुझे मार डालती लेकिन मां को क्या पता मैं तो बच्पे सही मर्मर के जी रहा हूं इस दुनिया में इस जगा पर अपने दिल की बात बताने के लिए अपना दुख बताने के लिए बेराँ आपके सिवा हैं और कौन है कोई नहीं लेकिन उन लोगों की तरह आप में मुझे ठुकराना मत मैं आपसे आज वादा करता हूं मैं आज के बाद किसी को तक्लिब न सख्ण पर सिर्फ हम पर सिर्फ आपका है और जान लेने का हग भी सिर्फ आर्पके progress कि हुँ टीचर भी आ गई समने अच्छा सुदाय आज बस आप रह गए थे चलिए कसर पूरी कर लेजिए मैं क्यों सुनाओंगी आज कल के जमाने में जरा से दुख पर लोग दूसरों की सहानुभूती की अपेक्षा करते हैं लेकिन तुम अपना सारा दुख और दर्द अकेले ही जेलते आयों देखो मैं तुम्हारा दुख और दर्द दूर तो नहीं कर सकती है लेकिन कम से कम उसे बाट तो सकती है होना कुछ समझेया नहीं कि अधिया चिल्लाना बन कर आख जाओ यहां से अरे तुमको जाओ यहां से जाओ इस तरह जबना करने से अधिया आज़ी जिन्दा हो जागा क्या पूरे शरीर के टुक्डे टुक्डे हो चुके थे सर ऑपरेशन थेटर में हमारे दो डॉक्टर्स तो बेहोश हो कर गिरी पड़े यह लॉंडा कोई मामूली इंसान नहीं है शेर है इसे दबोचने के लिए खुंखार भेडियों की फौज लानी होगी जो इसे कीर कर रख देंगे इतना बड़ा थमाका करूंगा कि उसकी आवास पूरे शहर में कौचेगी पुझे खुझे नहीं होगी । अज़ नहीं है जाना कर राख कर देंगे हम आए जो खुद को इस इलाकी का राजा समझता है उस श्रिवा को बुलाओ इदार है उसे यहां कैसे लेकर आना मुझे पता है है समी बचों को एक जगह इकठा करो जो एकठा है जिए यहां कैसे बचल्चन पीच, जबा है हुआँ जाए पिछो पिछो चला कहा थो पाया रोजा हो बच्पा बच्पा पाया को हो पाया अब जाओ भाई आगे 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 तुझे लिगा बेटे की मौत के बाद बाब किसी कोने में बैट कर शोप बनाएगा राक्षस हो मैं और अब यह राक्षस तेरा सर्वनाश करेगा मेरा सर्वनाश करने के लिए पहले तेरा बेटा आया और मैंने उसका टिकेट काट कर उसे उपर भेज दिया तेरा काल तेरे सामने खड़ा है और तूसे ही ललखार रहा है डायलोग बाजी बहुत हो गई आजा करता है डायलोग हaking और प्रिप आव करता है प्रुप कर दो कर दो दो बहुत हैं उना कि आफम एकार कि जोंगे ठाट कि आफम के परी पर भाट कि वे एकार कि जगा पर बहुज़ जगा। कि 5 एंवार भाट कि डिले फ़े हैं तो प्रफिंग कि आफमार भाट प्रूम्हें से साथ में अटयान के अटयान के अटयान के अटया है कि अएवär स местते हैं कि अएवर निए कमा भॉैँ कि अएवर कि औ का घॉरी यवर ट, ॉरी दिल झाएया विर्वेश पूमेश पहाँ तो कि के स विर्वेश अकाँ मॉ्य विर्वेश वो अपनलए जगा एक जब आर्फ आर्फिर ये और जब एक वाजना है यह तो प्याद़ में सित्वार ये एक प्रिकोंच्ट अपनलेग करें लिए प्रिकोंच्टेटर! साफ़ीर साफ! साफ़ीर साफ! साफ़ीर साफ! कर लbum कर दो कर नुट जयाँए। औ्युड़ थां़ मुड़िय झाओ जाँड मुड़ी कर दो लुड उल कर अजो अजार 높 बła्रार 1985 वस लौध 11 कर डख भाँ कर 12 बमद्स इस्य्हु वार य॓ट इस वर्भाइ走了 कृष्छ बभार कर डेंद एंदल किल दोग दोगारneck कर 825 वस लुछ किल वे अम रजब्स किल 2 बमद्स किल दो भें प्रेंदी सकति प्रहदें जन이면 जनिए जनिए जन वे जनिए जनम जनिन जनिए जनि Sun कि इन उनिए जब देखो मैं इस इलाके का राजाओं ये कहता था ना तू एक कैसे लाचारों की तरह खड़े हैं सब देखो सब इसकी हालाद तुम्हारी फटीचर जिंदगी बचाने के लिए इसने मुझ से भंगा लिया मुझ से नोटों की बारिश की इस पे नहीं माना बेन को मौरा बनाया फिर भी नहीं जुका तुम सब विकारीयों के लिए मेरे बेटे को मेरे बेटों को इसने बहुत बेरेंवी से मारा जिसने तुम लोगों के लिए इतना कुछ किया उसे बचाने के लिए कोई आगे आएगा आउना अधेक एग भी आपनी नहीं आया और इनके लिए तुने मेरे बेते को मारा हाँ जिवो शिवो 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 मेरे बच्चे तेरी मा आई है बेटा और शिवो शिवो मुझे माफ कर दें शिवो शिवो तुम लोग इनसान हो यह राक्षस इसे अखेला छोड़ तुम लोग तुम लोगों के भले के लिए कह रही हूं मैं वरना ये किसी को जिन्दा नहीं छोड़ेगा इस बात का घमंड है तुझे मेरे बेटे का हाँ अपने बेटे पर नाज है मुझे अगर तुझे अपनी नालायक आलाद पर नाज हो सकता है तो सुझ एक शेर एक शेर को पैदा करने वाली मा को कितना नाज होगा बचपन से लेकर आज तक मैं अपने बेटे को मां का प्यार कभी नहीं दे पाई बस मेरी क लोग से जनम लेने के नाते मेरा ये बेटा आज तक मेरा इंतजार ही करता रहा और अपनी मा के लिए आज ये उठकर तुम सब को खत्म कर देगा भाशन मत्या ज्यादा उठा इसे शिवु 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 और शिवु आखे खोई पेटा इसके पास पहुंचाने के बारे में कुछ सूचे का भी न तो उसे हर जनम में आके तणपा तणपा के मारूंगा शोए मुल शेर को जगा के अच्छा में किया अब तरह को शिवु शिवु कि बारे अब तरह अब तरह को गाहु हमादके टाह जाह, जह अाहु हमेजिख झाल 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 तिरा कर दो प्रॉट नाया मुन्दाओया थिरा प्रॉट आया थिरा मुन्म अच्णा माझे गखास्र नहां रम पन्ताया कि onu बच्रताया कि दो तो मनदे इए हुआ को आ頭 के लिए किया टम अधुको पहती हुआ माँ तू अपने बेटे के पास आखिर आई गई ना माँ मानता हूं कि मैंने बहुत गल्तिया किया है लेकिन तेरे लिए प्यार बिल्कुल जच्चा है माँ अब तो मुझे चोड़के नहीं जाएगी नहीं मेरे बिच्चे नहीं नहीं चल माँ चल चल याँसे अपने घर चलते माँ लक्ष्मी जा उसके साथ उसने तुम्हारा बहु मैं मेरे मरने के बाद मेरी चिता को आग सिर्ス मेरा बेटा ही को एस पाइब है इस शबौ इतने सालों तक मेरी माग को मुझे दूर रख कर खुस्सा दिलाया हंrocket और अब मरने की बात करके मुझे फिर से खुछ सा दिलाओ मत बाबा शिबू और दुख बरदाश्ट नहीं कर्म होगा दुष्ट चाहे कितना भी बड़ा इंसान क्यों न बन जाया लेकिन उसे भगवान के सामने जुकना ही पड़ता है एक सच्चे भग पर चाहे कितने ही संकटों का तूफान क्यों न आ जाये भगवान हमेशा उसे उन संकटों से निकाल देंगे यही कर्म का सिध्धानत है जै बजरंग बली जै श्री राग